Hello everyone, welcome back to Hindi class. आज हम हिंदी की पाठ्य पुस्तक पावनी का तीसरे अध्याय का अध्ययन करेंगे, छोटा गांधी। और इसके लेखिका हैं सुरेखा पणंदीकर। तो आइए शुरुआत करते हैं। कोई रोग कभी भी किसी को भी हो सकता है। रोग की भयंकरता को देखकर हमें रोगी को अकेले और असहाय नहीं छोड़ देना चाहिए, बल्कि रोग से बचने के उपाय करते हुए रोगी की सब प्रकार से सहायता करनी चाहिए। आइए हम जानते हैं कि एक लड़के ने अपने मित्र को कुष्ठ रोग हो जाने पर किस प्रकार उसकी सहायता करके उसे रोग मुक्त किया। जग्गू जग्गू, देख, मैं तेरे लिए क्या लाया हूँ दुबई से। यह कहते हुए सुहेल भागता हुआ स्कूल के मैदान में खड़े बरगद के पेड़ के पास पहुँचा, पर जग्गू वहाँ नहीं था। गोपू, चंदू, नंदू, गीता, गंगा सभी थे। जग्गू कहाँ है? चंदू, कहाँ है जग्गू? तेरे घर के पास ही तो रहता है, सुहेल ने चंदू से पूछा। तंग मत कर यार, मुझे नहीं पता, अजीब सी आवाज़ में चंदू बोला और सभी कक्षा की तरफ़ चल दिए। सुहेल थोड़ी देर खड़ा रहा। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि सभी इस तरह का बर्ताव क्यों कर रहे हैं। बर्ताव मीन्स व्यवहार। वे सब जग्गू यानी जगन्नाथ रेड्डी, जग्गू का दूसरा नाम या पूरा नाम, उसके कारण ही उसके दोस्त बने थे। सात आठ दिन में ही ऐसा क्या हो गया? क्योंकि जग्गू बाहर गया था तो इन दिनों में न जाने ऐसा क्या हुआ कि कोई भी उसके बारे में बता ही नहीं रहा था। सुहेल अपनी माँ के साथ, अम्मी के साथ बाहर गया था। वापस आकर वह जग्गू से मिलना चाहता था, लेकिन कोई उसके बारे में कुछ भी बता नहीं रहा था। कक्षा में अध्यापक जी ने भी पता नहीं कह दिया था। सुहेल प्रधान अध्यापक के कक्ष की ओर गया। प्रधान अध्यापक मतलब प्रिंसिपल, अर्थात मुख्य अध्यापक। उनके कमरे की ओर गया। चपरासी ने रोक दिया। जब उसने कहा कि मैं जगन्नाथ रेड्डी के बारे में पूछना चाहता हूँ, तब चपरासी बोला, क्या जानना चाहते हो उस कोढ़ी के बारे में? कोढ़ी? यह क्या कह रहे हो? सुहेल को मानो झटका लगा। उसे बहुत अजीब सा लगा कि क्या हो गया ऐसा। हाँ हाँ कोढ़ी, तभी तो उसे स्कूल में आने से मना कर दिया गया है, चपरासी ने कहा।
सुहेल को बड़ा दुख हुआ कि जग्गू बीमार है और जब उसे मदद की ज़रूरत है तो सभी दोस्त और अध्यापक उसे मुँह मोड़ रहे हैं। वह घर गया, उसने कुष्ठ रोग के बारे में इंटरनेट से सूचनाएँ एकत्र की। इंटरनेट में आप मोबाइल पे जो सर्च करती हो, मोबाइल से उसने सूचना एकत्र की और चल पड़ा जग्गू के घर। वहाँ ताला लगा हुआ था। अगले दिन वह फिर जग्गू के घर गया। उसने देखा कि जग्गू की माँ इधर उधर देखती हुई आंचल में कुछ छिपा रही है। सुहेल ने उनका पीछा किया। उसने देखा कि शहर के बाहर एक पुराने खंडर के पास जग्गू बैठा है। वह बाहें फैलाए जग्गू जग्गू कहता उसकी ओर दौड़ा, पर जग्गू पीछे हट गया। नाना, मुझे मत छू, वरना तुझे भी यह रोग लग जाएगा। मगर सुहेल ने उसे पकड़ ही लिया। बैठ नीचे और बता कि क्या हुआ है। आंटी, आप ही कुछ बताइए, सुहेल ने पूछा। क्या बताऊँ बेटा, जिस दिन तुम दुबई गए उस दिन शाम को जब जग्गू घर आया तो उसके पैर से खून बह रहा था और उसे पता ही नहीं था, ना उसे दर्द हो रहा था, ना कुछ महसूस हो रहा था। हम उसे डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने इसके दोनों पैरों और हाथों में सुई चुभा कर देखा, पर इसे कोई भी चुभन अर्थात दर्द महसूस नहीं हुई। डॉक्टर ने कहा कि जग्गू को कुष्ठ रोग हो गया है और वह इसका इलाज नहीं कर सकते। कुष्ठ रोग का नाम सुनते ही सब भौचक के रह गए। भौचक मीन्स हैरान रह जाना। जब स्कूल में बात पहुँची तो स्कूल के प्रिंसिपल ने भी कहलात भेजा कि जग्गू को स्कूल में ना ही नहीं रखेंगे। जग्गू की माँ ने सुबकते हुए बताया, सुबकते हुए मीन्स रोते हुए। सुहेल बोला, पागल हैं सब, इतना नहीं जानते कि कुष्ठ रोग इलाज से एकदम ठीक हो सकता है और डॉक्टर शुरू में जो दवाई देते हैं उसे छूत का डर भी नहीं रहता। मैंने इस रोग के बारे में पढ़ा है, चलिए घर चलिए। नहीं सुहेल, जब तक जग्गू ठीक ना हो जाए हम घर नहीं जाएँगे। सब लोग हमें देखकर हमसे बात करना तो दूर, मुँह फेर लेते हैं। मैंने तुम्हारे अंकल और रंजना, यानी जग्गू के पिताजी और जग्गू की बहन रंजना, उनको तो हैदराबाद भेज दिया है, जग्गू की माँ ने बताया। ठीक है, लेकिन आपको मेरे साथ सरकारी अस्पताल चलना होगा। मुझे पक्का विश्वास है कि इलाज करने से जग्गू पूरी तरह स्वस्थ हो जाएगा, अर्थात ठीक हो जाएगा, सुहेल ने कहा।
सुहेल उन्हें सरकारी अस्पताल के कुष्ठ रोग विभाग के डॉक्टर कुमार से मिला। अगले आठ दिन जग्गू और उसकी माँ डॉक्टर के पास इलाज के लिए जाते रहे। डॉक्टर कुमार ने जग्गू को एम डी टी, ये एक प्रकार की दवाई होती है जो कुष्ठ रोगियों को दी जाती है, उसकी खुराक देकर इलाज शुरू किया और कहा, तुम तीन चार महीनों में पूरी तरह ठीक हो जाओगी। तुम्हारा रोग अभी प्राथमिक अवस्था में है। यानी अर्थात क्या है कि अभी जो उसको बीमार हुआ था वो सिर्फ अभी उसकी शुरुआत ही थी। तो हम किसी अगर रोग को अगर शुरुआत में ही पकड़ लेते हैं तो वह जल्दी ठीक हो जाता है, अर्थात हम उसकी दवाई करते हैं तो वो ठीक हो जाता है। यह सुनकर जग्गू और उसकी माँ को बड़ी तसल्ली मिली। डॉक्टर साहब, क्या मैं स्कूल जा सकूँगा? जग्गू ने पूछा। क्यों नहीं, यह रोग छूत का तो है नहीं, डॉक्टर साहब ने समझाया। पर स्कूल के अध्यापकों को कौन समझाएगा? माँ की आवाज़ में चिंता थी। तभी सुहेल ने कहा, डॉक्टर साहब, यदि आप चलकर स्कूल में इसके बारे में सबको बताएँ तो उनकी भ्रांतियाँ, यानी कि उनके मन में जो संदेह की भावना है वो दूर हो सकती है। कुछ दिनों बाद गांधी जयंती के अवसर पर, जिस दिन गांधी जी का जन्मदिन होता है अर्थात दो अक्टूबर, उसके अवसर पर डॉक्टर कुमार जग्गू को लेकर स्कूल पहुँचे। साथ में वह कुछ स्लाइड्स और चित्र भी लाए थे जिसके द्वारा वह बच्चों को समझा सकें। बच्चों और शिक्षकों के सामने बोलते हुए उन्होंने कहा, आप सब जो चमड़े की चप्पलें पहनते हैं या बैग आदि का प्रयोग करते हैं, जानते हैं ये किसने बनाए हैं? बाबा आमटे या शिवाजी राव पटवर्धन के आश्रम में जिन कुष्ठ रोगियों का इलाज किया जाता है, उन्होंने बनाई हैं ये वस्तुएँ। क्या आप में से किसी को कुष्ठ रोग हुआ? नहीं ना, मैं कई वर्षों से कुष्ठ रोगियों का इलाज कर रहा हूँ, मुझे यह रोग नहीं हुआ और ना ही होगा। कुष्ठ रोग एक से दूसरे को नहीं होता और ना ही यह माता-पिता से बच्चों में आता है। यह एक प्रकार के बैक्टीरिया से होता है। हाल में बैठे सभी लोग उनकी बातों को ध्यान से सुन रहे थे। डॉक्टर साहब ने स्लाइड्स दिखाते हुए बताया, मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की की है कि कुष्ठ रोगी अब पूर्ण रूप से स्वस्थ हो सकता है। आप सब पढ़े लिखे हैं, कंप्यूटर की सुविधा सबको मिली हुई है। आप इंटरनेट के माध्यम से इस रोग के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते थे, मगर आपने बिना सोचे समझे जग्गू का बहिष्कार कर दिया, मतलब उसको अपने से अलग कर दिया। यह देखिए, जग्गू एकदम ठीक है, पढ़ लिख सकता है, खेल कूद सकता है।
और जानते हैं इसका श्रेय किसको जाता है? अर्थात इसको ठीक करने के लिए किसने सहायता की? इस छोटे गांधी को। उन्होंने सही सुहेल को स्टेज पर बुलाया। सबने तालियाँ बजाकर सुहेल का स्वागत किया। प्रिंसिपल साहब ने अपनी गलती स्वीकार की, फिर डॉक्टर साहब के साथ साथ सुहेल को भी धन्यवाद दिया। इस पाठ में हमें क्या शिक्षा मिलती है कि जब कोई व्यक्ति बीमार होता है तो हमें उसकी सहायता करनी चाहिए, उसे अकेले नहीं छोड़ना चाहिए। हर बीमारी का इलाज संभव है अगर हम उसको समय पर हम डॉक्टर के पास ले जाते हैं और अच्छी केयर करते हैं तो वह ठीक हो सकता है। तो इस पाठ में अनमोल बोल है, इस संसार में घृणा घृणा से कभी कम नहीं होती, अर्थात नफरत से नफरत को कम नहीं किया जा सकता, घृणा प्रेम से ही कम होती है। ये अनमोल वचन धम्मपद महात्मा बुद्ध की पुस्तक से लिए गए हैं। इस पाठ से हमने क्या जाना? मुसीबत में मित्रों की सहायता करनी चाहिए, रोगों का वैज्ञानिक ढंग से इलाज करना चाहिए, अंधविश्वासों के प्रति समाज को जागरूक करना चाहिए और समाज को भय से मुक्त करना चाहिए। इसके साथ ही इस पाठ में शब्दकोश दिए हुए हैं जो मैंने आपको नोटबुक में लिखने के लिए दे रही हूँ। सबसे पहले हैं कठिन शब्द और उसके बाद हैं शब्दार्थ। ये आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखने हैं। Thank you, have a nice day.